कई रास्ते लक्ष्य की ओर ले जाते हैं, लेकिन मूल रूप से केवल दो ही हैं, कारण और अभ्यास। कारण से प्रवेश का अर्थ है उपदेश के माध्यम से सार को समझना और उस पर विश्वास करना कि सभी जीवित चीजों में एक ही वास्तविक प्रकृति होती है, जो कि स्पष्ट नहीं है, क्योंकि यह वेदना और माया से ढका हुआ है। जो लोग माया से वास्तविकता की ओर लौटते हैं, जो ध्यान करते हैं दीवारों पर स्वयं और अन्य की अनुपस्थिति, एकता, नश्वर और मुनि की, और जो अप्रभावित रहते हैं पूर्ण शास्त्र से और अघोषित सहमति के कारण, बिना हिले, बिना प्रयास के वे प्रवेश कर जाते हैं, हम कहते हैं वजह से। अभ्यास द्वारा प्रवेश करने का तात्पर्य चार सर्वसमावेशी अभ्यास से है: दुख सहना, परिस्थितियों के अनुकूल ढलना, कुछ न चाहना और धर्म का अभ्यास करते रहना। पहला, दुख सहना। जो यह खोजते हैं मार्ग को, तो मार्ग का सामना विपत्ति से करें। उन्हें आत्मचिंतन करना चाहिए। अनगिनत कल्प बीत गए, मैं आवश्यक से बदल गया हूँ, तुच्छ और अस्तित्व के सभी प्रणाली से भटकता रहा, अक्सर बिना कारण क्रोधित और असंख्य दोषों का दोषी उल्लग्न हुआ। अब हालांकि मैं कोई गलती नहीं करता, फिर भी मैं अपने अतीत से दंडित हूँ। न तो देवता और न ही मनुष्य यह अनुमान लगा सकते हैं कि कोई बुरा कर्म कब फल देगा। मैं इसे खुले दिल से और अन्याय की शिकायत के बिना स्वीकार करता हूँ। सूत्र कहता है, जब आप प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करें तो परेशान न हो, क्योंकि यह समझ में आता है। ऐसी समझ के साथ आप कारण के साथ सामंजस्य बिठा पाते हैं और दुख सहकर आप मार्ग में प्रवेश करते हैं। दूसरा, परिस्थितियों के अनुकूल ढलना। नश्वर होने के नाते हम परिस्थितियों के द्वारा शासित होते हैं, स्वयं द्वारा नहीं। हमारे द्वारा अनुभव किए जाने वाले सभी कष्ट और आनंद परिस्थितियों पर निर्भर करते हैं। यदि हमें प्रसिद्धि या भाग्य जैसे किसी महान पुरस्कार से आशीर्वाद मिलना चाहिए, तो यह अतीत में हमारे द्वारा बोए गए बीज का फल है। जब परिस्थितियां बदलती है तो यह खत्म हो जाते हैं। इसके अस्तित्व में आनंद क्यों? लेकिन जहां सफलता और असफलता परिस्थितियों पर निर्भर करती है, वही मन न तो बढ़ता है और न ही कमजोर होता है। जो आनंद की हवा से अविचल रहते हैं, मौन मार्ग का अनुसरण करते हैं। तीसरा, कुछ नहीं चाहना। इस संसार में लोग भ्रमित हैं। वे हमेशा किसी न किसी में ललायित रहते हैं, हमेशा एक शब्द में खोजते हैं। लेकिन समझदार जागते हैं, वे प्रथा के स्थान पर तर्क को चुनते हैं।
वे अपने मन को उत्कृष्टता पर केंद्रित करते हैं और अपने शरीर को ऋतुओं के साथ बदलने देते हैं। सारी घटनाएं खोखली हैं, उसमें इच्छा करने लायक कुछ भी नहीं है। विपत्ति हमेशा समृद्धि के साथ बदलती रहती है। शरीर धारण करना कष्ट भोगना है। क्या किसी शरीरधारी को शांति का पता है? जो लोग इसे समझते हैं वे अपने आप को उस सब से अलग कर लेते हैं जो अस्तित्व में है और किसी की भी कल्पना या खोजना बंद कर देते हैं। सूत्र कहता है, चाहना कष्ट सहना है, कुछ भी न खोजना आनंद है। जब आप कुछ नहीं खोजते तो आप मार्ग पर होते हैं। चौथा, धर्म का आचरण। धर्म सत्य है कि सभी प्रकृतियां शुद्ध है। इस सत्य के अनुसार सभी रूप शून्य है। अपवित्रता और आसक्ति विषय और वस्तु का अस्तित्व नहीं है। सूत्र कहते हैं, धर्म में कोई भी शामिल नहीं है क्योंकि यह अस्तित्व की अशुद्धता से मुक्त है और धर्म में कोई आत्म शामिल नहीं है क्योंकि यह अनात्म की अशुद्धता से मुक्त है। वे इतने बुद्धिमान हैं कि इस सत्य पर विश्वास कर सकें और समझ सकें, धर्म के अनुसार आचरण करने के लिए बाध्य, और चूंकि जो वास्तविक है उसमें कृतज्ञता के लायक कुछ भी शामिल नहीं है। वे अपना शरीर, जीवन और संपत्ति दान में दे देते हैं, बिना पछतावे के, उपहार या प्राप्तकर्ता के अहंकार के बिना, उपहार या प्राप्तकर्ता और बिना किसी पक्षपात या लगाव के, और अशुद्धि को दूर करने के लिए वे दूसरों को सिखाते हैं, लेकिन रूप से जुड़े बिना। इस प्रकार अपने स्वयं के अभ्यास के माध्यम से वे दूसरों की मदद करने और संबोधि के मार्ग की महिमा करने में सक्षम हैं, और जैसा कि दान के साथ होता है, वे अन्य सद्गुणों का भी अभ्यास करें। लेकिन माया को खत्म करने के लिए छह पारमिता का अभ्यास करते समय वे कुछ भी अभ्यास नहीं करते। धर्म का अभ्यास करने का यही सही मतलब है।